नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली आपने देखा होगा 20 लाख करोड़ का पैकेज जो अनाउंसमेंट किया गया था सरकार के द्वारा, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिटेल में चर्चा की है। लेकिन एक अनाउंसमेंट में यहाँ पर बात कही गई थी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के प्राइवेटाइजेशन के बारे में। एक काफ़ी बड़ा मुद्दा है ये, आप में से काफ़ी लोगों ने कहा कि एग्जैक्टली ये स्ट्रैटेजिक सेक्टर और Non Strategic सेक्टर होता क्या है, क्योंकि सरकार का ये मानना है कि जो स्ट्रैटेजिक सेक्टर है उसमें तो उसका अभी रोल रहेगा, लेकिन जहां तक बात है Non Strategic सेक्टर की, वहां से वो अपना रोल रिड्यूस कर लेगी, मतलब एक तरह से पूरी तरह से आप बोल सकते हो हटा भी सकती है सरकार। तो ये पूरा मुद्दा क्या है, इसको काफ़ी अच्छे से हम जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। ध्यान रखिएगा इसमें 25,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, यही वाला चैनल ज्वाइन करिएगा। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक वीडियो बनाया था दोस्तों कुछ दिन पहले, जहां पर हमने बात की थी हेल्थ सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात थी, सरकार यहां पर ध्यान देने जा रही है। लेकिन उसमें एक बहुत बड़ा मुद्दा था पीएसयूज के बारे में, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स। इसके अंदर सरकार का यह कहना था कि जो स्ट्रैटेजिक सेक्टर्स हैं हमारे देश के अंदर, मैं सभी चीज़ के बारे में चर्चा करूंगा, लेकिन एक बार आप इसको देख लीजिए, उसके अंदर जो स्ट्रैटेजिक सेक्टर है वहां पर एटलीस्ट वन एंटरप्राइज सरकार की काम करेगी और मैक्सिमम फोर करेगी। और जहां तक बात है Non Strategic सेक्टर की, उसको यहां पर सरकार के द्वारा प्राइवेटाइज किया जाएगा। ठीक है, उसके कई सारे रीजंस हैं, काफी कुछ जानने को है। सबसे पहले हम देखते हैं कि पीएसयू होता क्या है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। देखिए, कोई भी कंपनी अगर वो सरकार के द्वारा ओन की जाती है, सरकार के अंडर में रहती है, उसको हम सिंपली कहते हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। मतलब कि ये पब्लिक की है, सरकार किसके बेसिस पे चल रही है, पब्लिक के बेसिस पे, तो यहां पर उसको हम कहेंगे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स। अब ध्यान रखिएगा, यहां पर कई बार वर्ड आता है जैसे पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस। देखिए यहां पर भी जो सरकार ने नोटिफिकेशन जारी किया था, यहां पर उसने कहा था पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज के बारे में। देखिए ये जो पीएसयू होता है ये एक अम्ब्रेला टर्म है, इसके अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे कि आपका पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज हो गया, बैंक्स हो गए आपके, मतलब जितने भी गवर्नमेंट की कंपनीज हैं उसको हम पीएसयू के अंदर काउंट कर सकते हैं एक तरह से। और जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज होता है ये बेसिकली रजिस्टर्ड होता है as a company under Companies Act 2013। तो ध्यान रखना है आपको कि पीएससी एग्जैक्टली होता क्या है। It is registered as a company under Companies Act of 2013। और ये जो कंपनीज है बेसिकली ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भी ओन की जा सकती हैं, स्टेट गवर्नमेंट या फिर यूनियन टेरिटरी में जो गवर्नमेंट है जैसे कि दिल्ली गवर्नमेंट हो गई, या फिर मिक्सचर, यहां पर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों साथ में यहां पर उसको ओन कर सकते हैं।
अब यहाँ पर देखिए इसका रीजन क्या था, जो पीएसयू है इसका मेन रीजन था हमारे देश के अंदर जो कोर सेक्टर्स हैं हमारे इकोनॉमी के। अब कोर सेक्टर भी मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा, लेकिन एग्जैक्टली आप देखिए तो आज़ादी के बाद से मेन दिक्कत क्या थी हमारे देश में, जो प्राइवेट सेक्टर था वो अपना रोल प्ले करने के लिए रेडी नहीं था। जो प्राइवेट लोग हैं उनके पास उतना कैपिटल नहीं था कि बड़े-बड़े इंडस्ट्रीज हो गए उनमें इन्वेस्ट किया जाए। इसको देखते हुए सरकार ने अपने रोल को काफ़ी बड़ा किया। और आपको याद होगा सेकेंड जो 5 ईयर प्लान आया था जिसको हम महालनोबिस मॉडल भी कहते हैं, वहां पर जो इंडस्ट्रीज हैं उस पर बहुत बड़ा फोकस किया गया और इसी की वजह से सरकार का जो रोल था हमेशा से आज़ादी के बाद आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा था। तो मेन ये था कि हमारी इकोनॉमी को पुश मिल सके, इनकम आ सके लोगों के पास परमानेंट, यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो सके। इन सारी चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर ये मेन रोल रहता है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स का। अब बात करते हैं प्राइवेटाइजेशन क्या होता है। प्राइवेटाइजेशन सिंपली आप कह सकते हैं जब ओनरशिप गवर्नमेंट से यहां पर ट्रांसफर की जाती है प्राइवेट पर्सन्स के हाथों में। अब प्राइवेट पर्सन में कोई भी हो सकता है, मैं आप यहां पर कोई भी प्राइवेट सिटीजन्स डोमेस्टिक ले लीजिए या फिर इंटरनेशनल, कोई बाहर से एफडीआई निवेश कर रहा है हमारे देश के अंदर, तो ये भी तो ओनरशिप चेंज हो रही है। तो यहां पर हम इसको कहते हैं प्राइवेटाइजेशन। कोई भी चीज यहां पर गवर्नमेंट से ओनरशिप शिफ्ट करके यहां पर दे दी जाती है प्राइवेट हाथों में, ठीक है। तो यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज आप ध्यान रखिएगा, अक्सर हम बात करते हैं डिसइन्वेस्टमेंट के बारे में और स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। देखिए सपोज मैं कहता हूं कि सरकार के पास यहां पर अभी 100% शेयर है, जैसे कि एलआईसी, इस समय एलआईसी में सरकार 100% ओनर है, लेकिन सरकार यहां पर अपना 10% बेचना चाह रही है, तो 10% बेचना चाह रही है, इसको हम कहेंगे डिसइन्वेस्टमेंट। लेकिन अगर सरकार अपनी ओनरशिप 51% से कम कर देती है तो हम इसको कहते हैं स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। ध्यान रखिएगा, अगर सरकार का यहां पर ओनरशिप 51% से ज्यादा है, मतलब सरकार ओनर है उस कंपनी की, राइट, जब आपके पास मेजॉरिटी शेयर है तो आप ओनर बन गए, लेकिन जैसे ही सरकार ने अपना ओनरशिप यहां पर 51% से नीचे स्टार्ट किया, इसको हम कह सकते हैं एक तरह से स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। अब यहाँ पर जब हम बात करते हैं प्राइवेटाइजेशन की, इस तरह की चीज़ों की, तो यहाँ पर स्पेशली हमारे देश में, भारत में देखेंगे तो ज़्यादातर चर्चा होती थी एफडीआई के बारे में, मतलब कि बाहर से कोई निवेश आए हमारे देश में, सरकार का जो रोल है उसको कम किया जाए। तो एफडीआई को देखते हुए यहाँ पर हमारे देश में प्राइवेटाइजेशन ज़्यादा किया जाता था और इनफैक्ट जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए भी यहाँ पर दरवाजे खोले जाते थे। स्पेशली यहाँ पर अगर किसी गवर्नमेंट कंपनी में टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट करना है, वहाँ पर डायरेक्टली कैपिटल चाहिए, सरकार अभी उतना कैपिटल लगाने के लिए रेडी नहीं है, लेकिन अगर यहाँ पर उसको प्राइवेटाइज करेगी तो कैपिटल आएगा, बाहर से निवेश आएगा, जिसकी वजह से एफिशिएंसी बढ़ेगी। इन सारे चीज़ों को देखते हुए हमारे देश में यहाँ पर पिछले कई समय से अगर आप देखिए तो प्राइवेटाइजेशन की तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं। इसके बारे में मैं आपको और बताऊंगा, लेकिन एक बार हम जल्दी से देख लेते हैं ये स्ट्रैटेजिक और Non Strategic क्या होता है, इसमें डिफरेंस क्या है, सरकार इन दोनों में यहां पर अलग-अलग इसको क्यों देखती है। अब देखिए यहां पर एग्जैक्टली अभी तक सरकार के द्वारा डिफाइन नहीं किया गया, ऐसा नहीं बोला गया कि ये स्ट्रैटेजिक होगा या फिर ये Non Strategic होगा, लेकिन हमारे देश में आज़ादी के बाद से कई सारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी आती थी। अभी देखिए इंडस्ट्रियल पॉलिसी क्या है, मतलब कि सरकार एक पेपर निकालती थी, उस पेपर में ये लिखा रहता था कि हमारे देश में जो इंडस्ट्रीज हैं वो कैसे कैसे वर्क करेंगी, मतलब कितने इंडस्ट्रीज यहाँ पर गवर्नमेंट की होंगी और कितने इंडस्ट्रीज में यहाँ पर प्राइवेट पीपल पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर आप देखिए तो 1948 में इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन आया, 1956 में भी एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन, 1977 में एक स्टेटमेंट जारी किया गया, 1980 में भी किया गया, लेकिन अल्टीमेटली 1991 में जाकर फाइनली यहां पर हम न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी लेकर आए और ज्यादातर जो हिस्सा था जो गवर्नमेंट अपने कंट्रोल में रखती थी उसको यहां पर फाइनली प्राइवेट हाथों में दे दिया गया था। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूं, सपोज जब हमारा देश आजाद हुआ 1947 में, तो उस समय क्या किया सरकार ने, कहा कि 80% कंपनीज हम ये पब्लिक सेक्टर के हाथों में रहेगी, मतलब सरकार ही उसकी ओनर होगी, सरकार उसको चलाएगी और सिर्फ 20% यहां पर जो प्राइवेट हाथों में है वो दे सकेंगे। लेकिन धीरे धीरे इसका जो शिफ्ट है वो होने लगा, आगे चलकर यहां पर देखा गया कि 50% यहां पर हो गया, 50% यहां पर, और फाइनली 1991 में आपने देखा होगा जब हमने रिफॉर्म अपनाया, liberalisation, privatisation, globalisation, LPG reform, तो फाइनली आप देख सकते हैं कि ज्यादातर झुकाव जो है वो प्राइवेट हाथों में आ गया। 90% से ज्यादा कंपनीज आज आप देख सकते हैं ये प्राइवेट पर्सन के हाथों में, राइट, और मुश्किल से 10% से नीचे जो चीजें हैं वो पब्लिक सेक्टर के हाथों में है। और इसीलिए जब हम बात करते हैं स्ट्रैटेजिक और Non Strategic की, तो एक तरह से आप इसी तरह डिफाइन कर सकते हैं। जब भी इंडस्ट्रियल, न्यू इंडस्ट्रियल कोई पॉलिसी आती थी उसमें बताया जाता था कि कोई कौन सा स्ट्रैटेजिक है जिसके थ्रू यहां पर सरकार का रोल रहेगा। जैसे कि आज के डेट में अगर आप देखिए आर्म्स एंड अम्यूनिशंस हो गया, डिफेंस इक्विपमेंट हो गए, defence aircraft, warships, atomic energy हो गया, यहां पर रेडिएशन से रिलेटेड जो चीजें हैं, रेलवे हो गया, इसको आप एक तरह से कह सकते हो ये स्ट्रैटेजिक है हमारे देश के लिए, जो जो डेवलपमेंट के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो रोल है वो धीरे-धीरे अलग-अलग चेंज होता रहा है। मैं आपसे क्या कह रहा हूं, 1947 में इस लिस्ट में बहुत सारी चीजें थी, लेकिन धीरे-धीरे शिफ्ट कर दिया गया और बाकी जो कंपनीज हैं जो स्ट्रैटेजिक के अंदर नहीं आती हैं उसको आप कह सकते हैं Non Strategic. Non Strategic का बेसिक मतलब है सरकार एक तरह से यहां पर जो प्राइवेट पार्टिसिपेशन है उसको यहां पर बल देने वाली है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पर आपको इंश्योरेंस का एग्जाम्पल देता हूं। आप देखिए इंश्योरेंस क्या था, पहले एक सिर्फ एलआईसी हुआ करती थी, उसको नेशनलाइजेशन किया गया था, तो यहां पर इसको हम कह सकते हैं पहले जो इंश्योरेंस सेक्टर था वो स्ट्रैटेजिक में आता था, लेकिन आगे चलकर सरकार ने क्या किया, उसको Non Strategic कर दिया, मतलब कि यहां पर अब प्राइवेट पार्टिसिपेशन भी होने लगा। आज हम देखते हैं कितनी सारी प्राइवेट कंपनीज इंश्योरेंस कंपनीज चलाती हैं, राइट। और इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए फाइनली अब सरकार ये कह रही है कि हम वेल डिफाइन करेंगे कि अब स्ट्रैटेजिक क्या है और Non Strategic क्या है। अब यहां पर अगर आप देखिए हमारे देश के अंदर जो PSU हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं, लगातार उसमें आपको बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलती होंगी। जैसे कि यहाँ पर पॉलिसी मेकिंग हो गया, कोई काम करना है उसका पुअर एग्जीक्यूशन हो गया। सही तरीके से ज़्यादातर अगर आप देखिए हमारे देश के अंदर जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं वो उतना बेटर नहीं करती हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ वो कर नहीं सकती हैं, लेकिन आप कंपेयर कर सकते हैं किसी भी पब्लिक और प्राइवेट कंपनी को। आप एग्जाम्पल लीजिए इसरो का, इसरो भी तो एक सरकार की ही है ना, लेकिन वो कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है। लेकिन बाकी सारी कंपनीज जो पीएसयूज हैं वो क्यों नहीं कर पा रही हैं प्राइवेट जो कंपनीज हैं उसके मुकाबले? अक्सर पीएसयूज में आप देखते होंगे ओवर स्टाफिंग की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, मतलब ज़रूरत है यहाँ पर टेन पीपल की, लेकिन होते हैं वहाँ पर फिफ्टी पीपल हैं, तो इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है यहाँ पर। अगर ज़्यादा ओवर स्टाफिंग होगा तो कॉस्ट ज़्यादा आएगी उस कंपनी की, तो कैसे वो प्रॉफिट में आ पाएगी कंपेयर टू यहाँ पर प्राइवेट कंपनीज के मुकाबले। तो यहाँ पर भी अगेन ये दिक्कत देखने को मिलती है। लेकिन एक दूसरा आप इसका व्यू कह सकते हैं कि सरकार एम्प्लॉयमेंट देती है, जॉब्स देती है, इसकी वजह से सरकार को ये करना पड़ता है। ठीक है, ये दूसरा व्यू आपका हो सकता है, लेकिन हम यहां पर बात कर रहे हैं प्रॉब्लम्स क्या-क्या हैं प्राइवेट कंपनीज के मुकाबले। ठीक है, फिर तीसरा आप देखिए ऑपरेशनल कॉस्ट हो गया, जो जो जितने कॉस्ट में प्राइवेट पीपल यहां पर जो प्राइवेट कंपनीज हैं प्रोडक्शन कर देती हैं, क्या वो पब्लिक कंपनीज कर पाती हैं? आप खुद से देखिए, नहीं कर पाती हैं, उनका जो कॉस्ट है वो ज़्यादा होता है। तीसरा यहां पर आप देखेंगे तो प्रॉपर जो प्राइसिंग पॉलिसी है, रियलिस्टिक जो चीजें होनी चाहिए वो नहीं हो पाती। Vision, motivation for self improvement, self improvement का मतलब है कि यहां पर किसी को जॉब मिल गया तो लाइफ टाइम के लिए वो जॉब मिला ही हुआ है, परमानेंट जॉब है। ठीक है, तो यहां पर जो एक प्राइवेट कंपनीज में जो उत्साह होता है काम करने का, आप लगातार कॉम्पिटिटिव बनते हो, वो शायद यहां पर लूज हो जाता है पीएसयूज में। ठीक है, तो जिसकी वजह से यहाँ पर परमानेंट जॉब है, जो लोग हैं वो उतना लेथार्जी हो जाते हैं, काम करने के लिए उतना उत्साह नहीं होते हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा दिक्कत है पीएसयूज में। और लास्ट में यहाँ पर वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज अक्सर आपको देखने को मिलता होगा, जितनी चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं उसको सही से यूटिलाइज नहीं हो पाता है। और स्पेशली जब हम ग्लोबलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन की बात करते हैं तो वहाँ पर रिसोर्सेज का सही इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और कहीं ना कहीं इन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए लगातार जो शिफ्ट है, जितनी कंपनियां पहले पब्लिक सेक्टर के अंडरटेकिंग्स के अंदर होती थी वो आज के डेट में उतनी नहीं है। लगातार चाहे कोई भी सरकार हो उसने लगातार कोशिश की है कि अब हम इसको प्राइवेटाइजेशन की तरफ बढ़ते हैं। और इसी को देखते हुए फाइनली अब जो सरकार ये पॉलिसी लेकर आ रही है उसमें ये कहेगी सरकार कि एक नया नया public sector enterprises पॉलिसी लेकर आएगी। और उस पॉलिसी में क्या होगा, एक वेल डिफाइंड एरिया होगा। सरकार ये बोलेगी कि ये सारे स्ट्रैटेजिक सेक्टर्स हैं और ये सारे आपके Non Strategic हैं। अब स्ट्रैटेजिक के अंदर हो सकता है सरकार कई सारे कंपनीज को लिस्ट कर दे, ठीक है, जैसे कि आपका कोई भी हो सकती है, यहाँ पर आर्म्स एम्यूनिशंस मैंने आपको बताया, एटॉमिक एनर्जी हो गया, कई सारे कंपनीज को यहाँ लिस्ट करेगी, ठीक है, तो ये आपका स्ट्रैटेजिक बन जाएगा। और सरकार का क्या कहना है इस बार कि जो स्ट्रैटेजिक होगा वहां पर एटलीस्ट वन पीएसयू हम रखेंगे। ध्यान रखिएगा, जो स्ट्रैटेजिक होगा वहां पर सरकार एक पीएसयू public sector undertakings रखेगी ही रखेगी, और मैक्सिमम कितना रख सकती है सरकार, चार रख सकती है, ऐसा नए वाले पॉलिसी के अकॉर्डिंग सरकार का कहना है। और बाकी पीएसयूज में जो Non Strategic वाले हैं, जो यहां पर सरकार बोलेगी वो जो है उसको प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा, मर्ज कर दिया जाएगा, मतलब सरकार अपना रोल वहां से हटा लेगी। ठीक है, अब ऐसा मुझे लगता है कि सरकार यहां पर यह कहना चाहती है कि कंप्लीटली जो उसका रोल है वो, वो यहां पर हटा ले, हटाने वाली है Non Strategic एरियाज में। लेकिन ये Non Strategic एरियाज कौन से होंगे अभी डिसाइड नहीं हुआ है। ठीक है, आप ये मत मान के चलिएगा कि हाँ सर मैंने बोल दिया कि Non Strategic ये अभी डिफाइन नहीं हुआ है, सरकार इस पे एक पॉलिसी लेकर आएगी, उसमें बताया जाएगा। ठीक है, जाने से पहले अगर आप सोच रहे हो कि इस समय हमारे देश में कितने सारे public sector enterprises हैं, तो मैं बता दूं करीब 300 के आसपास यहाँ पर एग्जैक्टली आई थिंक 298 हैं, लेकिन 300 के आसपास आप कह सकते हैं ये है। जैसे कि कई एग्जाम्पल आप ले लीजिए, पावर सेक्टर में इतनी कंपनियां हैं, पेट्रोलियम में इतनी हैं, ओएनजीसी हो गया, बीपीसीएल हो गया, इस तरह से रेलवेज हो गया, कोल के अंदर इतनी कंपनियां हैं, टेलीकॉम, सिविल एविएशन, माइंस। ठीक है, ये सारी बेसिकली आपकी पीएसयूज हैं हमारे देश में इस समय। ये एग्जांपल मैंने बताया। अब जाने से पहले मेरा आपके लिए एक क्वेश्चन है, आपने महारत्ना के बारे में सुना है, राइट? महारत्ना, नवरत्ना, मिनी रत्ना। क्या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि इस समय टोटल महारत्ना कंपनी कितनी है हमारे देश में और लेटेस्ट कौन सी महारत्ना कंपनी ऐड हुई है? लेटेस्ट आप मुझे बताइए कौन सी महारत्ना कंपनी ऐड हुई है इस लिस्ट में और इस समय टोटल कितनी महारत्ना कंपनी है? Let me know in the comment section. I hope कि यहां पर आपको कुछ इंसाइट्स मिला होगा, जानने को मिला होगा psu privatization के बारे में, स्ट्रैटेजिक और Non Strategic एरियाज के बारे में। यहाँ पर अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं तो मेरा 1000 एमसीक्यू कोर्स लॉन्च हो चुका है StudyIQ ऐप पर, आप जाकर वहां पर सीख सकते हैं। आप, अ, अ, इसके थ्रू, इस कोर्स के थ्रू यहाँ पर जो Static इकोनॉमी है, बेसिक इकोनॉमी है, वो आप एमसीक्यू के माध्यम से सीख पाएंगे। यहाँ पर मेरा डेली यूपीएससी एमसीक्यू कोर्स भी चलता है। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए। यहाँ पर भी मैं एक डेली एमसीक्यू डालता हूँ, आप जाकर प्ले कर सकते हैं। यहाँ पर मेरा एक वीडियो की प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon. नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली आपने देखा होगा 20 लाख करोड़ का पैकेज जो अनाउंसमेंट किया गया था सरकार के द्वारा, उसके ऊपर।